इसकी बहुत अच्छी तरीके से जर्मिनेशन स्टार्ट हो चुकी है। इसकी भी दिखा देता हूँ स्पोर्ट की। अब मैं दिखाता हूँ आपको स्पोर्ट के अंदर, इसमें भी मैंने कुछ लगा रखे हैं तो इसकी भी जर्मिनेशन स्टार्ट हो चुकी है। ये देखिए इसकी जर्मिनेशन थोड़ी स्लो है।
दोस्तों मनी प्लांट हम सभी का एक फेवरेट प्लांट होता है और हम इसको इंडोर चाहे आउटडोर दोनों ही जगहों पे इसको हम Grow करना पसंद करते हैं। मनी प्लांट के पौधे को दोस्तों हैंगिंग बास्केट में भी Grow किया जाता है और एक अच्छे साइज के पोट में भी Grow किया जाता है और ज़मीन में भी Grow किया जाता है। लेकिन जो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो बहुत ही डिफरेंट तरीका बताने वाला हूँ मनी प्लांट को Grow करने का। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छी तरीके से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी है। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप मनी प्लांट की cutting को पानी में किस तरीके से और बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बहुत तेज़ी से Grow कर सकते हैं। दोस्तों साथ ही मैं इसको Grow करने की एक इसमें ट्रिक भी बताने वाला हूं, इसीलिए मैं आप लोगों को अपनी ग्रोइंग अपडेट पहले दिखा रहा हूं। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने इस cutting को किस तरीके से Grow किया हुआ है, दोनों तरीका मेरा अलग अलग है, एक में मैंने दूसरा तरीका अपनाया है और एक में अलग तरीका अपनाया है। तो दोस्तों दोनों में ही ग्रोथ का जो रेट है वो आप लोगों को देख के समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूं और आप लोगों को ले चलता हूं ठीक दस दिन पहले। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं Kamaljeet सिंह आप लोगों का एक बार फिर से अपने YouTube channel gardening hobbies पर स्वागत करता हूं। आशा करता हूं दोस्तों आप लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे अच्छे कामों में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों मनी प्लांट को Grow करने के लिए सबसे हमें पहले चाहिए मनी प्लांट की cutting, जो कि मैंने अपने टेरेस गार्डन से ले ली है और अब मैं इसकी आगे की ट्रिक बताता हूं आपको। मनी प्लांट को cutting से Grow करने के लिए दोस्तों उसका cutting ट्रिक बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों इसको आप देख रहे हैं कि मैं इसको दो इंची का कट लगा रहा हूं, जो कि एक लीफ नोड होने वाला है और ये इसका एरियल रूट है दोस्तों, जहां से ग्रोइंग स्टार्ट होगी। एरियल रूट से ही जड़ें निकलेंगी और इसका साइज ऑलमोस्ट दो इंच के आसपास मैं कट कर लेता हूं। तो दोस्तों इसी तरीके से हमें सारी कटिंग्स को कट कर लेना है। आप जितनी भी कटिंग्स को लगाना चाहते हैं उसका जो नोड एरिया होता है लीफ के एक साथ, उसको आप अलग अलग कट कर लीजिए और आप इसको इकट्ठा कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं इसको cutting करने के बाद मिलता हूँ। तो दोस्तों मैंने मनी प्लांट की कटिंग्स को कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी ही सारी मैंने cutting को कट किया हुआ है। और दोस्तों ये लीफ नोट है, इस तरीके से ही आप लोगों को सारे पत्तों को एक एक करके सीधा रख लेना है। और इसको दोस्तों मैं Grow करूंगा पानी में और वो सीक्रेट बताऊंगा आप लोगों को कि मैं क्या ही ट्रिक इसको अपनाने वाला हूं। तो चलिए देर ना करते हुए हम थोड़ा सा पानी भर लेते हैं इन जार्स में। चलिए दोस्तों इस पानी को हम जार में डाल लेते हैं और दोनों ही जार में हम पानी को बराबर इक्वल मात्रा में डाल लेंगे दोस्तों। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि इसमें एक जार में मैं सिंपल वाटर में Grow करूंगा और दूसरे जार में मैं एक सीक्रेट चीज़ मिलाने वाला हूं जिससे आपका मनी प्लांट बहुत तेज़ी से Grow होने वाला है। तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं जो ये छोटे से कप में है, ये है दोस्तों यूरिया, जो कि हमारी पत्तियों को ग्रीनरी और प्लांट्स को ग्रोथ करने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और बहुत तेज़ी से ग्रोथ करती है, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होने के कारण ये हमारी पत्तियों को और प्लांट्स को हरा भरा बनाने में मदद करती है। तो दोस्तों एक में मैंने तो मिला लिया है और इसमें मैं अब कुछ कटिंग्स को लगा लेता हूँ। साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका नोड एरिया है वो पानी में डूबा हुआ होना चाहिए और आपकी जो प्लांट्स की जो लीव्स हैं उसको हम ऊपर की तरफ रखेंगे, वो पानी में उसको डुबो के नहीं रखना है। ऐसा करने से दोस्तों हमारा प्लांट में फंगस और पत्तियों पे फंगस नहीं लगी। चलिए दूसरे वाले पॉट में भी मैं कुछ कटिंग्स को लगा लेता हूं और जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरीके से ही आपको लगाना है। नोड एरिया बिल्कुल पानी में होना चाहिए। साथ ही इस चीज़ का हमें ध्यान देना है कि हम इसका वीकली बेसिस पे पानी को चेंज करते रहना है। तो दोस्तों मैंने सारी कटिंग्स को लगा लिया है और मैं इसको दस दिन के लिए अंडर शेड में रख देता हूँ। बाकी मैं आपको इसकी अपडेट दिखा चुका हूँ, तो चलिए आपको दिखाता हूँ दोबारा से कि इसको रिपोर्ट किस तरीके से करना है और क्या ही तरीका होने वाला है और क्या ही सॉइल मीडिया इसके लिए यूज़ करेंगे। दोस्तों जो आप सॉइल मीडिया देख रहे हैं इसमें मेरा तीस percent normal garden soil, तीस परसेंट कोकोपीट, तीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट और एक मुट्ठी नीम खली पाउडर मिलाया हुआ है। दोस्तों cutting को लगाने के लिए शुरू में रोटेड cutting जो होती है उनके लिए मैं छोटा सा एक पॉट यूज़ करने वाला हूं जो कि क्ले पॉट होता है। दोस्तों ये मेरे को चाय वाले की दुकान पे मिल गया था, जो कि मेरे को देख के ऐसा लगा कि इसमें कुछ ना कुछ तो Grow ही कर सकते हैं। तो इसमें ड्रेनेज होल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इस तरीके के छोटे पॉट में लगाते हैं, कोई भी कटिंग्स को Grow करते हैं, तो इसमें ड्रेनेज होल का होना कंपलसरी है ताकि हमारा एक्स्ट्रा वाटर जो है वो ड्रेन हो जाए और ऐसा करने से हमारे प्लांट में फंगस की समस्या नहीं। तो चलिए दोस्तों मिट्टी को फिलअप कर लेते हैं। इस तरीके से थोड़ा सा हम इसको हाफ फिलअप कर लेंगे, जैसा कि देखिए आप मैं कर रहा हूँ इस वीडियो में। हाफ फिल करने के बाद हम इसमें प्लांट्स की cutting को लगाएंगे। जैसा कि आप देखिए मैं इसको थोड़ा सा दबा भी रहा हूँ। तो इन तरीके से आप अगर cutting को लगाते हैं तो आपकी cutting बहुत ही दिनों तक सरवाइव करेगी छोटे से प्लांट में। तो चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले वो वाली cutting लगाता हूँ जिसमें मैंने यूरिया मिलाई थी। आप देख सकते हैं कितनी ही अच्छी ग्रोथ इसकी यहाँ पे हुई है। और तो इस तरीके से मैं दो cutting ले लेता हूँ और साथ ही दो cutting मैं उसकी ले लेता हूँ जिसमें मैंने यूरिया का पानी नहीं मिलाया था। तो दोस्तों इस एक पॉट में मैं दो cutting लगाने वाला हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इस तरीके से आपको लगाना है कि आपकी जो ग्रोइंग टिप है और जो आप स्प्राउटिंग हुई है उसको हमें मिट्टी में नहीं दबाना है, उसको थोड़ा सा हमें ऊपर रखना है।
इस तरीके से जैसा आप देख रहे हैं मैं इसको रखने की कोशिश कर रहा हूँ बट ये बार बार गिर जा रहा है। चलिए इसके ऊपर थोड़ा सा हम मिट्टी को फिलअप कर लेते हैं। आप देख रहे हैं कि मैंने इसको थोड़ा सा इसका जो ग्रोइंग टिप है इसको ऊपर रखा हुआ है। अगर इसको दोस्तों मिट्टी में दबा देंगे तो ये क्या होगा कि पानी के लगने के कारण इसमें फंगस लग जाएगा और जो हमारी न्यू शूट्स हमारी जो निकल रही है वो क्या होगा कि सड़ जाएगी। तो ऐसा करने से हमारी cutting फेल्स भी हो जाएगी और दस दिन तक हमने जो वेट किया था वो सारा ही ख़राब हो जाएगा। तो चलिए इसी तरीके से मैं दूसरी cutting को भी लगा लेता हूँ। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को पूरा वॉच करते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं यार। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यार। वीडियो gardening से रिलेटेड बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है और एक एक अपडेट बनाने में हमें महीनों दिन का समय लग जाता है। तो यार अपडेट पाने के लिए और वीडियो को पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो यार, और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो दोस्तों मैंने दोनों cutting को लगा लिया है। अब इसमें हम कर लेंगे थोड़ी सी वाटरिंग ताकि हमारा जो सॉइल मीडिया है वो अच्छी तरीके से मॉइस्ट हो जाए। ये देख सकते हैं मैं इसमें वाटरिंग कर देता हूँ और इसको दोस्तों वाटरिंग अच्छी तरीके से करना है कि पानी जो कि ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए, क्योंकि छोटा पॉट है और इसको हम रेगुलर बेसिस पे इस पे वाटरिंग करते रहेंगे दोस्तों। और इसको साथ ही अंडर शेड में रख देंगे ताकि ट्रांसप्लांट शॉक से ये बचा रहे। आशा करता हूँ दोस्तों आज का यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो।